Hi guys welcome back to my channel ये है एक 20 इयर्स मेल पर्सन का हैंड मैं इनके हैंड की एनालिसिस वीडियो में करने जा रही हूँ। अगर आपको करेक्ट पामिस्ट्री सीखनी है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर आपको अपना हाथ मुझसे analyse करवाना है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा। वहाँ पर मैंने अपना ईमेल एड्रेस और अपनी फ़ी बताई हुई है। आप मुझे mail कर सकते हैं और फ़ी पे करने के बाद ही आपको मैं अपना व्हाट्सएप नंबर दूँगी और आप वहाँ पर अपनी मुझे हैंड की इमेजेस और क्वेश्चन पूछ सकते हैं। स्टार्ट कर लेते हैं। ये है ट्वेंटी ईयर्स एक मेल पर्सन का हाथ। इन्होंने मुझे बताया कि ये कोई भी काम करते हैं तो उसमें इनको सक्सेस तो पहले ही मिल जाती है, लेकिन उसके बाद वो काम बंद भी हो जाता है इनका। तो ये चीज़ इनके साथ ये प्रॉब्लम है। इन्होंने बोला कि मैंने यूट्यूब चैनल खोला था, म्यूज़िक के ऊपर था वो, तो इनका इंटरेस्ट जो है वो म्यूज़िक में है, तो पढ़ाई इन्होंने बीच में ही छोड़ दी है, प्लस टू करके छोड़ दी इन्होंने, पता नहीं प्लस टू भी की कि नहीं की, मेरे ख्याल में वो भी शायद नहीं की है। तो पहले तो वो चैनल अच्छे से चल पड़ा, आ, मतलब उसमें मोनेटाइजेशन भी शुरू हो गई थी, पैसे भी आ रहे थे, लेकिन फिर एकदम से वो डीमोनेटाइज हो गया चैनल। तो ये इनके साथ हो गया जो कि मतलब काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग था। तो इन्होंने पूछा कि क्यों ऐसा हुआ और जिस भी चीज़ में मैं हाथ डालता हूँ वो नहीं हो पाती है, कुछ भी समझ नहीं आ रही कि क्या करना चाहिए। तो ये सब इनकी प्रॉब्लम है। मेरी इनके साथ फ़ोन पे बात हो गई थी, तो फ़ोन पे ही मैंने सब बता दिया था इनको, लेकिन अब वीडियो में मैं डिटेल में बताऊंगी। तो इनका जो हाथ है वो इनका हाथ थोड़ा बहुत मुझे हल्का सा रेक्टेंगल शेप और स्क्वायरिश हैंड लग रहा है। तो ऐसे लोग जो होते हैं उनको क्या करना होता है कि उनको प्लानिंग भी वो थोड़ी बहुत कर लेते हैं, मतलब बैलेंस्ड हैंड बोलूँगी मैं इनको, और साथ में भाग दौड़ वाला काम भी कर सकते हैं। इनका जो हाथ है अभी उसमें ज़्यादा अभी मांस नहीं आया है, मतलब थिक हैंड नहीं है, एयरी मतलब एयर टाइप हैंड है इनका। ऐसे लोग ज़्यादा लंबे टाइम तक भाग दौड़ वाला काम नहीं कर सकते हैं, अगर वो करेंगे तो वो थक जाएंगे, उनको रेस्ट की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे चार पाँच घंटे लगातार काम कर रहे हैं अगर, तो उनको दो घंटे की रेस्ट लेना ज़रूरी हो जाती है, या फिर अगर वो पूरा हफ्ता काम करे जा रहे हैं तो उनको दो दिन की रेस्ट तो लेनी ही लेनी है, वरना वो बीमार पड़ सकते हैं। तो इस तरह की प्रॉब्लम इनके साथ भी रहेगी। जैसे म्यूज़िक वगैरह अगर ये बना रहे हैं तो उसमें तो एक ही जगह बैठ के आपको सिर्फ दिमाग लगाना होता है, मतलब वैसे वाला काम, उसमें कोई भागना नहीं होता, कोई ऐसा नहीं है कि ट्रैवल करना है या फिर फील्ड वर्क है, ऐसा कुछ नहीं है। तो वो इस वजह से ये अच्छे से कर पाते हैं। ऊपर से इनका वीनस बहुत बढ़िया है, वी, वीनस देखो इनका कितना अच्छा है, उभरा हुआ बहुत अच्छा, आ, पूरा एग शेप में है। तो ये ऐसे वाला जो वीनस होता है वो दिखा रहा है कि इनका आर्ट की तरफ बहुत रुझान रहेगा, ठीक है। तो वीनस इनका ये दिखा रहा है, जो कि ये चीज़ वीनस ने इनको दी भी है। तो म्यूज़िक इनका अगर चैनल अच्छा चल पड़ा, मोनेटाइजेशन भी शुरू होगी, तो इसका मतलब इनका बहुत अच्छा था, इस वजह से इनको ये सक्सेस मिली। बाकी इनका हाथ जो है वो फ्लैट हैंड है, फ्लैट है बिल्कुल, सिर्फ वीनस उभरा हुआ दिखेगा, बाकी सब माउंट फ्लैट हैं। तो एक माउंट अगर उभरा है बाकी सब फ्लैट हैं, तो हम उनको उस हैंड को फ्लैट हैंड मानेंगे, जो कि इनका है। और ऐसे जो हाथ होते हैं जो या तो सारे के सारे माउंट उभरे हों या फिर सारे के सारे बैठे हों, तो दोनों हालत में एक जैसी सक्सेस मिलती है, अच्छी सक्सेस। तो वो हम अच्छे वाला हाथ मान के चलेंगे कि अच्छा है, जो कि इनका भी है। तो क्यों इनको सक्सेस मिली? इसी वजह से, क्योंकि उनका हाथ जो था, उनके जो माउंट थे, उन्होंने ही सक्सेस इनको दी, लेकिन वो चली गई, क्यों चली गई वो हम देखेंगे क्यों गई, वो हम रीज़न पता करेंगे। तो अभी ये पूछ रहे हैं कि इनको क्या करना चाहिए, मतलब बिजनेस, जॉब या क्या। और उन्होंने ये भी बताया कि मुझे छोटी मोटी कंपनी में नौकरी करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, मेरा कोई इंटरेस्ट नहीं बनता है उस चीज़ में, तो मुझे हमेशा मतलब ये मैं यही सोचता हूँ कि मुझे हाई लेवल का कुछ करना है, तो ये भी इनकी सोच है। बाकी इन्होंने पूछा है कि मैं क्या किसी रिलेशनशिप में आऊँगा, अभी फ़िलहाल इनका कोई भी नहीं है, तो वो भी चीज़ उन्होंने पूछी है। तो हाथ इनका जैसे मैंने बता दिया स्क्वायरिश है और हल्का रेक्टेंगल है, तो इस तरह का काम मैंने उनको आपको पहले ही बता दिया कि क्या है। थंब जो है इनका अच्छा है, लेंथ लिए हुए, बढ़िया लेंथ लिए हुए थंब इनका अच्छा है, जो कि ये दिखा रहा है अच्छा मजबूत थंब है। ये दिखा रहा है कि ये काफ़ी लोगों को इन्फ्लुएंस करने की ताकत रखते हैं, जो कि इन्होंने की भी है, ठीक है। ऐसे वाले थंब के लोग जो होते हैं वो क्या कर सकते हैं, दूसरे लोगों को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, मतलब दूसरे लोगों को कोई बात वो बोलेंगे या फिर करके दिखाएंगे कोई चीज़ तो उनको पसंद आएगी, लोगों को पसंद आएगी, लोग उस चीज़ को अप्रिशिएट करेंगे, मान मानेंगे कि हाँ ये चीज़ सही है, मतलब अच्छी है। वो चीज़ इनके अंदर है, वो क्वालिटी इनके अंदर है। थंब थोड़ा सा यहाँ से मतलब हल्का सा, अभी एज छोटी है तो इस वजह से थंब यहाँ से वीक लग रहा है मुझे। यहाँ पे चांदी का एक छल्ला आप पहन लेना तो ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। ऐसे लोग दूसरों से अपना हक नहीं मांग पाते हैं, मतलब उनको अपना हक मांगते प्रॉब्लम हो जाती है। जैसे ये कहीं पे नौकरी करेंगे, सैलरी नहीं मिल रही है तो ये बोल भी नहीं पाएंगे मुझे सैलरी चाहिए, डेट निकल चुकी है, बॉस सैलरी नहीं दे रहा, लेकिन ये भी आगे से नहीं बोलेंगे कि मुझे चाहिए। तो ऐसे लोगों के साथ क्या होता है कि दूसरे लोग फ़ायदा उठा के चले जाते हैं ऐसे लोगों का। इन्होंने कोई काम करके दिया किसी को, लेकिन वो पैसे नहीं मांग पा रहे हैं, तो दूसरा बंदा भी कह रहा है कि हाँ ये नहीं मांग पा रहा तो मैं भी क्यों दूँ, मतलब इस तरह से इनका रहेगा। तो ये चीज़ को, प्रॉब्लम को दूर करने के लिए चांदी का छल्ला पहन ले, जो कि मैंने बता दिया, तो ठीक हो जाएगी। यहाँ पे जो साइन बनता है थंब के सेंटर में वो नहीं बन रहा अभी, मतलब देख रही हूँ मैं कि अच्छे से नहीं बन रहा, तो क्या होगा, पैसे टिकेंगे नहीं इनके हाथ पे, बैंक बैलेंस नहीं बन पाएगा, तो ये पूरी उम्र की प्रॉब्लम रहेगी इनको। तो इनको अपने पैसे हमेशा ऐसे पर्सन के पास रखने चाहिए जो जो कि अच्छे से इनके पैसों को आ, मतलब सेव करके रख सके। जैसे इनके मम्मी पापा, उनके नाम का बैंक बैलेंस, बैंक अकाउंट खुलवा के, या फिर कल को शादी होती है तो वाइफ का अगर अच्छा है तो उसके नाम का बैंक अकाउंट खुलवा के उसमें पैसे डलवाएंगे तो इनके पैसे सेव रहेंगे, वरना खर्च होते रहेंगे। तो ये चीज़ है। बाकी ये थंब में भी हम विल और लॉजिक पार्ट जो है वो आ, हम देख रहे हैं कि विल पार्ट भी अच्छा है, तो अब खुद उठ के काम करना है वो भी ये कर लेंगे, और अगर प्लानिंग वाला काम करना है, दूसरों को मतलब ऑर्डर्स देने हैं या प्लानिंग करके देनी है तो वो भी अच्छे से कर लेंगे। बाकी इनकी जुपिटर फिंगर जो है वो है वैसे तो क्रुक है, लेकिन थोड़ी छोटी है, थोड़ी नहीं बहुत छोटी। तो जुपिटर इनका जो है डाउन है। ऐसे लोग जो होते हैं उनको मैं यही कहती हूँ बाहर का खाना आप बिल्कुल मत खाइए, वरना डाइजेस्ट नहीं होगा, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो जाएगी आपको बाहर के खाने से। घर का खाना ही खाइए तो वो डाइजेस्ट हो जाएगा। बाकी आपको करियर में थोड़ी डिससेटिस्फेक्शन मिलती है, जो आप करना चाहते हो अपनी लाइफ में वो आप नहीं कर पाओगे। जो आपको आप सोचोगे कि मैंने ये करना है, जैसे आप म्यूजिशियन बनना चाहते हो, लेकिन आपके हाथ को देख के मुझे ऐसा नहीं लग रहा है कि आप बन पाओगे। जुपिटर जो है वो क्या देता है आपको, एम्बिशन देता है, और आपने जो डिसाइड किया है बनने का अपनी लाइफ में वो चीज़ को देता है। और अगर जुपिटर डाउन हो गया तो वो चीज़ आपको मिलने मिलने की पॉसिबिलिटी कम रहती है। आपको फिर कुछ और चीज़ मिलती है जो कि अच्छी होती है, लेकिन जो आपने सोचा था, जिसका आपने सपने लिए थे, वो चीज़ आपको नहीं मिल पाती है। तो ये चीज़ आपके साथ भी रहेगी। जुपिटर आपका नीचे थोड़ा डाउन है तो उस वजह से, लेकिन अच्छी फिंगर जो है वो क्रुक है, तो ये लीडरशिप क्वालिटी को दिखा रही है। और थंब भी अच्छा है, बढ़िया है, तो आप एक टीम को अच्छे से लीड कर पाओगे, ये क्वालिटी आपके अंदर रहेगी। आप के अंदर लीडरशिप क्वालिटी अच्छी वाली रहेगी, दूसरों को लीड करना, दूसरों को लीडरशिप देना, ये आप में क्वालिटी है। बाकी आपके सैटर्न की फिंगर जो है वो भी सन पे ढल रही है, जुपिटर की भी इसकी सीधी खड़ी है, तो आपका ज़्यादा मेन फोकस रहेगा फेम, नेम, जो कि होगा ही, क्योंकि आप म्यूज़िक में अगर हो तो आपका मन करेगा ही कि मैं फेमस हो जाऊं, वो चीज़ तो है ही है। तो ये चीज़ अगर आपके लाइफ में म्यूज़िक का नहीं भी रहता है कुछ, तो तब भी आपकी लाइफ में रहेगी कि आप मैं जो ये काम कर रहा हूँ इसमें मुझे फेम मिले, रिकॉग्निशन मिले, पैसा बेशक कम मिले, लेकिन मुझे ये चीज़ चाहिए, मतलब मेरे मुझे रिस्पेक्ट चाहिए, मतलब आपके दिमाग में ये चीज़ रहेगी। बाकी आपकी सन की फिंगर लंबी है, जिसने कि आपको फेम दिला दिया है, जैसे यूट्यूब पे आपने किया तो फेम की वजह से ही हुआ है, लोगों ने आपको पसंद किया है, तो उस वजह से ही आपको मोनेटाइजेशन शुरू हुई। आज के टाइम पे यूट्यूब पे मोनेटाइजेशन शुरू करना बहुत मुश्किल है, क्योंकि बहुत कंपटीशन है। और अगर आपने ये चीज़ एक महीने में कर ली है तो बेशक डीमोनेटाइज हो गया बाद में, लेकिन ये बहुत बड़ी चीज़ है जो आपने की है। इसका मतलब आप में काफ़ी ज़्यादा कैपेबिलिटी है उस चीज़ की जो कि सन ने आपको दे दी। और आपका ये रहेगा, आप रिस्की इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा करोगे फ्यूचर में। आपका अभी भी आपने मुझे बताया था कि हाँ मेरा मन करता है शेयर मार्केट में, लॉटरी वगैरह में मेरा ध्यान जाता है, तो ये जो सन की लंबी फिंगर यही आपको ये सब करवाएगी। आने वाले टाइम पे भी ये चीज़ आपके दिमाग से नहीं हटेगी। तो शेयर मार्केट में पैसा लगाना या कोई इस तरह की चीज़ करना जिससे एक ही झटके में पैसा आ जाए, मतलब वो चीज़ का रहता है ऐसे लोगों को। तो सन की फिंगर लंबी होने की वजह से, क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबी है, ऑलमोस्ट आपकी सैटर्न के फिंगर तक पहुंच रही है, तो ऐसी ये जो फिंगर होती है ये काफ़ी लंबी मानी जाती है सन की। तो ये क्या करेगी आपको, आप हमेशा क्या करोगे, आपको ऐसे एक एडिक्शन सी लगेगी, मैं मतलब पैसा इन्वेस्ट करूं, इन्वेस्ट करूं, इन्वेस्टमेंट, गैम्बलिंग नेचर, मतलब उसका थोड़ा सा वो भी असर आ जाता है। तो आप थोड़ा सा सोच समझ के ही करना जो भी करना होगा। वैसे आपका आउटर मार्स अच्छा है जो आपको थोड़ा रोकेगा उस चीज़ को करने से, लेकिन जब भी आपका ऐसा मन करे, ऐसा ध्यान जाए, तो आप हमेशा किसी अच्छे, जो आपको लगता है इंसान जो समझदार है, मुझे अच्छी एडवाइस दे सकता है, सजेशन दे, उसी के साथ आप बात कीजिए, उससे आप सजेशन लीजिए। दूसरे जब बोलते हैं, समझाते हैं तो थोड़ा असर पड़ता है दिमाग पे, तो वो चीज़ आप ज़रूर करिएगा ताकि आप इस चीज़ से थोड़ा सा बचो। बाकी सन अच्छा है आपका, स्ट्रॉन्ग है। तो ये चीज़ हमने देख ली। बाकी आपकी ये जो फिंगर है छोटी वाली, थोड़ी हल्की सी छोटी है, तो आप थोड़े शाई नेचर के हो, आपने बताया भी मुझे कि हाँ मैं हूँ। ये शाइनेस आपकी दूर हो जाएगी आहिस्ता आहिस्ता आने वाले टाइम पे, ये मतलब आपकी एकदम दूर हो जाएगी और सब बढ़िया हो जाएगा। अभी आपका क्योंकि बीस ही साल उम्र है, बहुत छोटे हो, तो इस वजह से भी ये शाई नेचर हो सकता है। और वैसे भी ये फिंगर जो है अगर लंबी हो जाए तो वो उस चीज़ को कम कर देती है, लेकिन आपकी इसलिए है क्योंकि आप हल्की सी छोटी है, तो वो चीज़ है आपकी। आप देख लेते हैं आपके माउंट को, तो माउंट मैंने पहले ही बता दिया, फ्लैट माउंट है सारे, जो कि ठीक है, चलो वो मैंने बोल दिया कि अच्छे होते हैं। आपका मर्करी बहुत बढ़िया है, तो आपने यूट्यूब पे जो चैनल खोला एक किस्म से बिजनेस ही हम ले लेके चलेंगे उसको, बिजनेस स्टार्ट किया आपने तो आपका अच्छा वाला चल गया आपका बिजनेस, ठीक है ना, क्योंकि आपका मर्करी बहुत अच्छा था, उसने ये चीज़ आपको दी। अभी फ़िलहाल कोई भी लाइन आपकी मर्करी माउंट पे नहीं आई है, एकदम मतलब कुछ भी नहीं है आपके मर्करी पे। तो ये चीज़ें हैं कि लाइंस आना बहुत इंपॉर्टेंट होती है आने वाले टाइम पे, अगर आ जाती हैं और अगर यहाँ एक दो तीन भी होती हैं तो भी बहुत अच्छा। तो आपके हाथ पे ना लाइंस बहुत कम है, तो छोटी सी भी लाइन आपकी काफ़ी बड़ी इंडिकेशन देगी हमको। तो अभी फ़िलहाल नहीं है तो कोई बात नहीं, आने वाले टाइम पे आ सकती है, क्योंकि अभी सिर्फ ट्वेंटी ईयर्स एज है। तो बाकी आपकी मरकरी को अगर लाइन नहीं है तो सिर्फ हम देख सकते हैं कि बहुत ही बढ़िया है, अच्छा है। आने वाले टाइम पे यहाँ पे खड़ी लाइन भी आ जाएंगी, थोड़ी बहुत मुझे दिख भी रही है, शायद आ रही है आहिस्ता आहिस्ता, जो कि लिक्विड मनी की प्रॉब्लम फिर आपकी बिल्कुल हटा देंगी। अभी जैसे आपने कहा कि थोड़ा बहुत आपने सेवेंटी थाउजेंड कुछ था आपका अमाउंट, वो भी आपके हाथ से चला गया, ऐसे भी आपने मुझे बताया था। तो ये चीज़ भी है, क्योंकि यहाँ पे पैसे का टिकना थोड़ा मुश्किल लग रहा है मुझे, क्योंकि हर तरफ से मैं देख रही हूँ कि वही प्रॉब्लम आ रही है आपको। तो ये आपका सन माउंट है जिसपे कि कोई भी साइन नज़र नहीं आ रहा मुझे, एक इंडस्ट्रियल लूप बन रहा है जो कि दिखाता है कि आप जब भी कहीं पे भी नौकरी करोगे, आप हमेशा आपके दिमाग में ये रहेगा कि मुझे बड़ी नौकरी, मतलब बड़ी कंपनी में नौकरी करनी है, जो आपने कंफर्म भी किया कि हाँ मैं छोटी मोटी कंपनी में नौकरी नहीं करना चाहता हूँ, छोटी मोटी जॉब नहीं करना चाहता हूँ। छोटी मोटी जॉब का तो मैं कुछ नहीं कह सकती, वो आप बेशक कर लो, लेकिन हाँ बड़ी कंपनी का होना ज़रूरी है। मल्टीनेशनल कंपनी अगर हो तो और भी बड़ा अच्छा है। तो ये चीज़ का आपने ध्यान रखना है, जब भी आप बिजनेस करो या नौकरी करो आने वाले टाइम पे, तो आपको बड़े लेवल का ही ढूंढना है। अगर आपने बिजनेस स्टार्ट किया छोटे लेवल से शुरू करो, लेकिन फिर दो तीन साल के बाद उसको बड़ा बनाने की कोशिश करो, इस तरह का करो, ठीक है। लेकिन आपकी माइंड लाइन ये बता रही है कि आप जो काम जो भी करोगे वो परमानेंट होगा। आपकी माइंड लाइन दिखा रही है कि आप नौकरी ही करोगे।
क्योंकि वही ऐसी वाली माइंड लाइन वाले लोग वही करते हैं। तो अगर आप बिज़नेस करोगे तो आपका वो या तो बहुत लंबे टाइम से चल रहा होना चाहिए या फिर पुश्तैनी होना चाहिए। चलो वो जो माइंड लाइन आएगी तब देखेंगे। अभी फ़िलहाल हम सन को देख लेते हैं। यहाँ से एक लाइन ऐसे करके जा रही है जो दिखा रही है कि फ़ॉरेन का कनेक्शन जुड़ता है आपके हाथ में, फ़ॉरेन का कनेक्शन। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखना। म्यूज़िक आपका, चलो मैंने माना कि आपका म्यूज़िक इंटरेस्ट है, म्यूज़िक में जो भी है, लेकिन आपका जॉब के साथ मेरा ज़्यादा मैं देख पा रही हूँ कि आपके हाथ पे कनेक्शन जुड़ रहा है जिसमें कि आपको सक्सेस मिल सकती है। अभी जो लाइंस हैं वो बहुत छोटी छोटी हैं और कम लाइंस हैं, तो ये चीज़ मैं देख रही हूँ कि सन के ऊपर लाइन वगैरह की कमी है अभी आपके। एक हम दूसरी फ़ोटो में जाके देखते हैं, तो यहाँ से देख सकते हैं एक लाइन ये है, एक लाइन हल्की सी मुझे लग रहा है ये इंप्रेशन सा लग रहा है कि है कोई लाइन, मैं नहीं जानती हूँ। सन लाइन आपकी बहुत ही ज़्यादा ऊपर से शुरू हो रही है, अभी फ़िलहाल इतनी है। देखो जो ये लाइंस होती हैं वो मेन लाइंस तो जो आ गई सो आ गई, वो नहीं चेंज होंगी, लेकिन हाँ सन लाइन, ये मरकरी लाइन, ये सारी लाइंस आ सकती हैं आने वाले टाइम पर। मतलब आप जैसे एज ट्वेंटी है तो आने वाले टाइम पर हो सकता है जब दस साल बीते हैं, पंद्रह साल बीते तो ये लाइन आ जाए आपके हाथ पे, तो ये चीज़ पॉसिबिलिटी है। फिलहाल अभी आपकी सन लाइन बहुत छोटी है, तो आपको फेम वगैरह जो अच्छे वाला फेम है ना वो बहुत बढ़िया वाला, और जो टिकने वाला फेम, जैसे आपने बताया कि डिमोनेटाइज हो गया, पहले तो फेम मिला लेकिन बाद में ख़त्म हो गया, तो वो आपका फेम जो है वो स्टार्ट हो जाएगा आपके ये वाली एज फिफ्टी के बाद से ही मुझे दिख रहा है, उससे पहले नहीं। बाकी ये जो लाइन है ये कनेक्शन बता रही है फॉरेन का, ठीक है ना, जो आपकी सैटर्न से सन की तरफ जा रही है। और आपका सन ठीक है, अगर हमने देख लिया। और उसके बाद सैटर्न पे को मैं देख रही हूँ कि सैटर्न माउंट पे आपके यहाँ पे एक खड़ी लाइन दिख रही है जो अच्छी है, पैसे की कमी नहीं आएगी, आप पैसा वैसा खूब कमाओगे जब आपकी फेट लाइन आपका साथ देगी तो। तो वो चीज़ है। बाकी हम देख लेते हैं जुपिटर, बाकी तो कोई साइन मुझे सैटर्न पे नहीं दिख रहा है आपके। जुपिटर माउंट आपका जैसे मैंने बताया नॉर्मल है, तो आपके जुपिटर पे यहाँ से रिंग ऑफ सोलोमन भी एक जा रही है, लेकिन सिर्फ एक ही है। तो आपको और ज़्यादा निष्ठा दिखाने की ज़रूरत है आप अपने काम में, जो भी आप काम करो उसमें ज़्यादा आप फेथफुल और सिंसियरिटी लाने की और ज़्यादा लाने की कोशिश करो। वैसे हो आप सिंसियर, ऐसी बात नहीं है, लेकिन थोड़ा सा अभी आप ना ऐसे टाल मटोल करते हो चीज़ों को, तो आप जब अपने दिमाग में ये चीज़ बिठा लोगे ना कि नहीं मुझे टाल मटोल नहीं करना है, मुझे अपना काम कंप्लीट करना है, तो ये लाइंस और आ जाएंगी, और और आने की वजह से क्या होगा, आपका काम बहुत ही ज़्यादा अच्छा चलेगा जो भी आप करोगे, ठीक है। तो ये है जुपिटर माउंट का, मैंने पहले ही बता दिया आपको, बाहर का खाना नहीं करना है, घर का खाना खाना है, ठीक है। और उसके बाद हम देख रहे हैं कि यहाँ से एक लाइन उठ के ऐसे करके टूट फूट के लेकिन आपके शनि के माउंट तक जा रही है, जो मैंने आपको पहले ही बोला था कि आपका लॉटरी की तरफ ध्यान जाएगा। एक तो आपकी सन की फिंगर बहुत लंबी थी, दूसरा ये साइन, तो आपका आने वाले टाइम पर पॉसिबिलिटी है, सेवेंटी परसेंट पॉसिबिलिटी है कि आप लॉटरी से इनकम करोगे एक टाइम पे अपनी लाइफ में।
तो ये चीज़ मैंने आपको बोल दी, लेकिन अभी आपको कोई भी इस तरह की कोई भी चीज़ नहीं करनी है, क्योंकि अभी आपकी एज ट्वेंटी है और अभी आपकी फेट लाइन नहीं है। अभी जो मैंने देख लिया आपका हाथ ऑलरेडी, तो अभी इस तरह की कोई भी हरकत नहीं करनी। जो मैं एज बताऊंगी उसके बाद ही आप करोगे तो आपको ये चीज़ मिलेगी, वरना ऐसा नहीं है कि कभी भी मिल जाएगी आपको। इसके लिए हमको बहुत सारी इंडिकेशंस देखनी पड़ती हैं कि कब मिल सकती है, तो उसी एज में आपको करना चाहिए। अगर आप ऐसी किसी एज में कर दोगे जहाँ पे कि आपका ठीक नहीं चल रहा सब कुछ, तो आपका नुकसान हो सकता है। तो ये लॉटरी वाली लाइन होती है जो आपके हाथ पे है। और जुपिटर पे यहाँ हल्की फुल्की ना आपकी इंप्रेशन सा है एम्बिशन लाइन का। तो एम्बिशन अभी आपके धुंधले धुंधले से हैं, थोड़े से, मतलब ऐसे करके मैं नहीं कहूँगी कि बहुत पक्के बहुत मजबूत इरादे, ऐसे वाला थोड़ा सा कमी है, क्योंकि एज वही बार बार मैं बोल रही छोटी है। तो आप एम्बिशन आपने बनाओ अपनी, अभी आप अभी फ़िलहाल अपनी पढ़ाई कंप्लीट करो, क्योंकि वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, उसके बगैर तो कुछ भी नहीं हो पाएगा फ्यूचर में। तो अभी आप ग्रेजुएशन कर लो अपनी, उसके बाद फिर आप अपनी एम्बिशंस को सेट करो, ये चीज़। और उसके बाद हम देख लेते हैं आपका इनर और आउटर मार्स। इनर आपका मार्स ऐसे, आउटर आपका ज़्यादा बढ़िया है। तो कोई भी चीज़ शुरू करनी हो तो आपको प्रॉब्लम होती है, लेकिन एक बार आप शुरू कर लो तो बढ़िया आप तरीके से उसको एंड करते हो, उस चीज़ को ख़त्म करते हो। तो ये चीज़ आपके अंदर काबिलियत है। और अच्छे हैं दोनों मार्स जो आपके इम्यून को अच्छा कर देंगे, आपका अंदर मतलब लड़ने की शक्ति देंगे आपकी बॉडी को, मतलब कोई भी प्रॉब्लम आती है उससे, तो ये चीज़ भी अच्छी है। और ऐसे लोगों को ज़मीन से जुड़े हुए काम से फ़ायदा मिलने के चांसेस रहते हैं फ्यूचर में, लैंड से जुड़े हुए, तो आपको भी मिल सकता है। बाकी आपका वीनस, जैसे मैंने पहले बात कर दी, बहुत बढ़िया है, जिसने कि आपको ये चीज़, आप म्यूज़िक वगैरह में बहुत आपका इंटरेस्ट है और आपने इसमें सक्सेस भी हासिल की है, तो वो चीज़ आपको वीनस ने दी है और सन ने भी दी है, ठीक है। तो ये दोनों माउंट थे जिनकी वजह से आपको अच्छा मिल गया। तो ये माउंट आगे भी आपको हेल्प करते रहेंगे, आगे भी आपको हेल्प करेंगे ज़रूर आने वाले टाइम पे। वीनस पे थोड़ी हल्की फुल्की लाइन से अभी ज़्यादा नहीं आई हैं, तो ये इसलिए अभी कम है क्योंकि अभी इस वक्त आप शायद कुछ भी नहीं कर रहे हो, कुछ अर्न नहीं कर रहे हो, तो ये फल देने वाली लाइंस होती हैं। अभी आप पढ़ाई भी नहीं कर रहे हो, तो पढ़ाई अगर कर रहे होते तो हो सकता है ये आ जाती, क्योंकि आप मेहनत करो करते, तो जब आप मेहनत करो तो फिर ये लाइंस विजिबल होती हैं कि वो फल देती हैं। अगर नहीं हो विजिबल तो उस टाइम पे आपको फिर जो भी मेहनत आप करते हो उसका फल मिलने में दिक्कत आ जाती है। लेकिन इस वक्त आप कुछ भी नहीं कर रहे हो इसलिए ये लाइन है ही नहीं यहाँ पे, तो जब आ जाएंगी तो आपको ये ज़रूर आपकी मेहनत का फल देंगी। बाकी आपका वीनस ठीक है, लग्जरी लाइंस हैं बहुत सारी, तो आप काफ़ी ज़्यादा वही लग्जरी वगैरह जो होती है, लग्जरी आइटम्स, उसकी तरफ अट्रैक्ट होते हो। आपका मन कपड़े वपड़े खरीदने का या लग्जरी पे पैसा खर्च करने का आपका बहुत मन करता है। और ये लाइंस अगर आप कमा नहीं रहे होते तो ये लाइंस आपको लेजीनेस भी दे देती हैं, जो आपको मुझे लगता है देती होंगी ज़रूर। तो आप सुबह उठ के एक्सरसाइज वगैरह कीजिए, जिम जाइए या फिर वॉक कीजिए, जिससे कि आपकी बॉडी को एनर्जी मिलेगी। तो ये आपकी ये रेमेडी है।
और मून देख लेते हैं दूसरी फ़ोटो में। ये आपका मून है। मून अभी थोड़ा सा आपका दबा हुआ है, थोड़ा छोटा है, आ, इतना ज़्यादा उभरा हुआ नहीं है। तो मून माउंट आपका लेकिन क्लियर है, जो दिखा रहा है कि आप मतलब ज़्यादा डीप थिंकिंग जैसे होती है, डीप थिंकिंग में चले जाना, ज़्यादा बहुत ज़्यादा टेंशन ले लेना, वैसा कुछ नहीं करोगे आप। हाँ, थोड़ा छोटा है जिसकी वजह से ये ऐसा लग रहा है कि मतलब थोड़ा फॉरेन वगैरह जाने में जैसे थोड़ी दिक्कत वगैरह कर सकता है ये, लेकिन अभी बहुत आपकी एज भी तो छोटी है ना, उस हिसाब से भी देखा जाए, और साथ में आपका पूरा हैंड ही फ्लैट है, आपके हाथ पे ज़्यादातर अमाउंट फ्लैट है, तो उस हिसाब से ठीक है, ज़्यादा कोई वो घबराने वाली बात नहीं है कि हाँ फ़ॉरेन का नहीं हो, हो पाएगा, ऐसा नहीं है, हो, हो पाएगा। ले ठीक है, आपका मून अच्छा है, कोई भी गड़बड़ नहीं है। तो मून आपका बढ़िया, कुछ बोलने को खास है नहीं। अब आपकी लाइंस देख लेते हैं। आपकी हार्ट लाइन जो है वो अच्छी है, आपकी तीनों की तीनों जो मेन लाइंस है ना वो बहुत अच्छी है। ऐसे जो मेन लाइन वाले लोग होते हैं वो अपनी लाइफ में एक टाइम पे आके सक्सेस हासिल कर ही लेते हैं, वो सब कुछ ले, ले कर लेते हैं अपनी लाइफ में, कमा लेते हैं, अर्न कर लेते हैं, जो कि एक अच्छी ज़िंदगी बिताने के लिए चीज़ें ज़रूरी होती हैं, या फिर जो अच्छा बैंक बैलेंस बना ही लेते हैं। तो ये एक अच्छी इंडिकेशन होती है। बस आपकी यहाँ पे एक यफ साइन है छोटा सा, जिसके बारे में हम बात करेंगे। आपकी हार्ट लाइन जो है वो ख़त्म हो रही है जुपिटर में, तो आपको क्या करना है, आपको पैसे उधार किसी को भी नहीं देने हैं। आपने कहा था मेरा सेवेंटी थाउजेंड का अमाउंट मेरा चला गया, वेस्ट हो गया, तो ये इसी हार्ट लाइन ने करवाया है, तो ये और भी आपके नुकसान कराती रहेगी। इसके लिए आपको क्या करना है, आपको थोड़ा बहुत दान वगैरह करते, चैरिटी वगैरह आपको थोड़ी बहुत करते रहना है। जैसे आप किसी की हेल्प कर दो थोड़ी बहुत, ऐसी वाली हेल्प नहीं कि आप मतलब बहुत ज़्यादा पैसे उड़ाना शुरू कर दो, ऐसा नहीं, लिमिटेड थोड़ा सा अमाउंट, जैसे आप दो तीन सौ रुपया जैसे फ्रूट खरीदा बच्चों में बांट दिया, बुक्स खरीदी बच्चों में बांट दी, बड़े सारे बच्चे होते हैं, कोई कपड़ा लेके दे दिया किसी बच्चे को, वैसे वाला आप करते रहोगे तो आप बचे रहोगे उस चीज़ से, बड़े वाले नुकसान से। लेकिन अगर आप नहीं करोगे तो फिर आपको छोटा मोटा नुकसान होता रहे, मतलब ये वाले नुकसान होते रहेंगे, छोटा मोटा नहीं बड़े वाले। तो ये चीज़ है। बाकी पैसे वैसे उधार नहीं देने किसी भी फ्रेंड रिलेटिव किसी को नहीं देने, वो वापस नहीं मिलेंगे, ये चीज़ है। और आपकी हार्ट लाइन बिल्कुल ठीक है, कोई भी ऐसी मुझे प्रॉब्लम नहीं नज़र आ रही है कि रिलेशनशिप में प्रॉब्लम, झगड़े वगड़े होना, ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं नज़र आ रही, जो अच्छी इंडिकेशन है। उसके बाद आपका आ गई माइंड लाइन। माइंड लाइन आपकी ठीक है, बिल्कुल परफेक्ट है, माइंड लाइन बहुत बढ़िया है, लेकिन डिस्टर्ब्ड रहेगी जब तक आपकी एज चलेगी कोई थर्टी फाइव के अराउंड तक। थर्टी फाइव तक आपकी माइंड लाइन थोड़ी डिस्टर्ब्ड है। आ, अभी आपकी एज ट्वेंटी है, तो ये जो ये आइलैंड जो बन रहा है यहाँ पे, आपने बताया था कि मेरा नुकसान हुआ सेवेंटी थाउजेंड का, तो ये आइलैंड वही उसी ने इसी ने करवाया। तो आपको क्या करना है कि आपको आ, मतलब बहुत ज़्यादा सोच समझ के पैसों का जो नुकसान है आपका आगे भी होता रहेगा, ठीक है। थर्टी फाइव की एज तक ये चीज़ होती रहेगी, तो आपको थर्टी फाइव या थर्टी थ्री लगा लो, एक दो साल आगे पीछे भी हो सकते हैं, तो आपको तब तक खास तौर पे थर्टी फाइव ही लगा के चलो आप, थर्टी थ्री थर्टी फाइव तब तक आपको पैसे की कोई भी इन्वेस्टमेंट बड़ी वाली नहीं करनी है। पैसा हाथ में आए तो उसका आपको अपना या, या तो आप क्या करो कि आप उसकी कोई चीज़ खरीद लो, जैसे कुछ ज़मीन वगैरह, जैसे बहुत ज़्यादा पैसा आ गया तो कोई लैंड खरीद लो, कोई एसेट बना लो, कोई प्रॉपर्टी खरीद लो या गोल्ड वगैरह खरीद लिया या कुछ इस तरह से, और वो मतलब लेकिन अपने पास नहीं रखना है क्योंकि आपका नुकसान होने के चांसेस हैं। तो वो किसी ऐसे पर्सन को दे दिया जो कि आपको लगे कि हाँ ये भरोसेमंद है, जैसे आपकी मम्मी हो गए या फिर आपके पापा हो गए, ठीक है ना, जिससे आपको पता है कि धोखा नहीं मिलेगा, तो उस तरह का कोई इंसान है तो उसको दे दो। तो वो चीज़ करनी है आपने। उसके बाद आपकी माइंड लाइन बहुत बढ़िया है, आप बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट हो, आपको चीज़ें बड़ी अच्छे से याद रहती, तभी आप म्यूज़िक जैसी चीज़ में इतनी सक्सेस हासिल कर पाए because of this mind line. Straight है एकदम, तो आपका ये नेचर रहेगा, आप, आपकी विल पावर बड़ी अच्छी है, आप बहुत प्रैक्टिकल हो, इमोशनल थोड़े कम हो आप, तो वो चीज़ भी बहुत बढ़िया है। तो ये चीज़ अच्छी है कि आप की जो माइंड लाइन है, एक आपकी माइंड लाइन लंबी है, तो आपको क्या करना है, आपको ऐसा काम करना है जो कि आप काफ़ी लंबे टाइम से कर रहे हो। जैसे ऐसे जो माइंड लाइन वाले लोग होते हैं ना, उनको एडवाइस किया जाता है कि आप अगर बिजनेस करना चाहते हो तो किसी नई आइटम, कोई नई चीज़ में अगर आप, जैसे किसी ने एकदम कोई नई चीज़ चूज़ की, मान लो किसी ने ज्वेलरी का बिजनेस शुरू किया, उसके लिए एकदम कोई एक्सपीरियंस नहीं है, जीरो एक्सपीरियंस है, तो उसको 10 साल, अगर ऐसी माइंड लाइन है उसकी, 10 साल का टाइम उसको, 8 से 10 साल का टाइम उसको देना पड़ेगा, उसके बाद जाके उसका बिजनेस चलना शुरू होगा। उससे पहले उसका बिजनेस उसको नुकसान ही कराता रहेगा। तो अगर आप इतनी हिम्मत रखते हो कि आप इतने सालों का नुकसान बर्दाश्त कर सकते हो तो आप बिजनेस स्टार्ट कर लो। लेकिन अगर आपका, आप सोचते हो कि नहीं मुझे कोई आइटम कोई ऐसी है जिससे मुझे मे, मेरा इसमें इंटरेस्ट है तो मैं स्टार्ट करूँ, तो अभी आपकी एज 20 है, तो आप कोई वही वाली चीज़ जो है उसमें करना चाहते हो तो आप करो, लेकिन छोटी मतलब इन्वेस्टमेंट से शुरू करो, बड़ा इन्वेस्ट ना करो, ऐसी इतनी इन्वेस्टमेंट करो जिस जो कि आप बर्दाश्त कर पाओ उसमें नुकसान भी, ठीक है, आप समझे मेरी बात, वो चीज़ है। या फिर आप पुश्तैनी बिजनेस करो, या फिर अगर बिजनेस नहीं करना है तो आप नौकरी करो। सबसे बेस्ट आपका रहेगा जॉब करना, जो कि आपकी हाथ पे आपकी फेट लाइन भी बता रही है कि आपको मल्टीनेशनल कंपनी में नौकरी ढूंढनी चाहिए ज़रूर। पहले तो आप अपनी पढ़ाई कंप्लीट करो, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप वो कंप्लीट करो, उसके बाद आप ग्रेजुएशन के बाद फिर आप अपनी किसी और कोई छोटा मोटा कोर्स करो और उसके बाद आप नौकरी ढूंढो। आ, आप बोल रहे थे कि मैं फ्यूचर बनाऊँ म्यूज़िक में, तो म्यूज़िक में अगर आप फ्यूचर बनाना चाहते हो आप करो, वो भी करो, मैं नहीं कह रही हूँ कि ना करो, लेकिन उसको साइड पे रखो, मतलब जो आपको, क्योंकि म्यूज़िक में भी आपका एकदम से बढ़िया करियर नहीं बनेगा, उसमें भी आपको बहुत साल देने पड़ेंगे और इतने सालों तक आ, मतलब पॉसिबल अगर आपके लिए है कि आप अपने आप को मतलब पूरा वो कर पाओ, मतलब वो कहते हैं ना अपने खर्चे कर पाओ, पेरेंट्स आपको दे रहे हैं अगर तो कोई प्रॉब्लम नहीं है पेरेंट्स को, अगर आप इतनी जल्दी मतलब वो नहीं करना चाहते, मतलब कि जैसे होता है ना कि पेरेंट्स कर रहे हैं तो ठीक है, तो तब आप कर लो। लेकिन आ, मतलब कि मेरा यही है कि आपका जो मैं हाथ आपका देख पा रही हूँ वो यही बोल रहा है कि आपको जॉब करनी चाहिए मल्टीनेशनल कंपनी में, जैसे कि आपका लूप भी था यहाँ पे, तो जो मैंने बताया कि आपको बड़ी चीज, बड़ी वाली कंपनी में ही जाना है, तो वो चीज़ करो और बिजनेस को साइड बाय साइड रखो, ठीक है। जब 8-10 साल हो जाएंगे आप, आपको लगेगा कि हम बिजनेस, अब ये मेरा जो मतलब वो है बिजनेस कौन सा, म्यूज़िक वाला जो आपका है प्रोफेशन, तो उसको आप साइड बाय साइड रखो, आप म्यूज़िक भी करते रहो। तो उसके बाद जब आपको एक टाइम पे लगेगा कि हाँ अब मुझे म्यूज़िक ने भी अच्छा देना शुरू कर दिया, अब मेरा यूट्यूब चैनल बहुत बढ़िया चल रहा है, सब बढ़िया चल रहा है, तो आप फिर उसी में चले जाओ। मतलब ऐसे मैं आपको सजेस्ट कर रही हूँ कि आपको ये करना है, ठीक है। बाकी हाँ, आपका जुपिटर जैसे मैंने बताया था छोटा है, जुपिटर आपका वीक है, तो जुपिटर हम अगर वीक हो तो आपने जो चाहत होती है ना आपकी करियर को लेके, वो पूरी नहीं हो पाती है। आपको कुछ और चीज़ मिलती है तो वो आपको, लेकिन वो भी बहुत बढ़िया होती है। तो वो चीज़ मुझे आपकी साफ-साफ दिख रही है मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब, ठीक है। तो बाकी ये चीज़ थी आपकी माइंड लाइन थी जो कि अच्छी है, बढ़िया क्वालिटी की है। अब आपकी आ गई है लाइफ लाइन जो यहाँ से शुरू ऐसे जा रही है। लाइफ लाइन में भी यहाँ पे यफ साइन है क्योंकि ये दोनों माइंड लाइन और लाइफ लाइन दोनों इस, इस वक्त मर्ज्ड हैं। तो यहाँ पे वही उसने नुकसान कराया आपका और उसके बाद आपकी लाइफ लाइन जा रही है ऐसे करके। तो ठीक है, आपकी लाइफ लाइन मुझे कहीं से भी गड़बड़ नहीं नज़र आ रही है, छोटी मोटी प्रॉब्लम चलती रहेंगी। एक ब्रांच ऐसे करके जा रही है, ऐसे करके उठ रही है। तो ये सेम ये चीज़ आपके लेफ्ट हैंड पे भी है। मैंने आपके लेफ्ट हैंड पे भी देखा सेम यही आपके ऑलमोस्ट सेम है इंडिकेशन लेफ्ट हैंड पे ना। तो ये दिखा रही है कि आप क्या होगा कि ये जो यहाँ से जब शुरू होगी ना आपकी फेट लाइन, ये भी कंफर्ट जोन वाली लाइन मान के चलो आपकी, ये देगी आपको कंफर्ट जोन। और कंफर्ट जोन वालों को हमेशा अपनी कंट्री छोड़ के बाहर जाना चाहिए तो ही उनको सक्सेस मिलती है, ठीक है। तो ये चीज़ मैंने देखी आपकी लाइफ लाइन पे। और यहाँ पे आपकी एक अच्छी सी बड़ी सी विश होने का भी चांसेस रहेगी, जो आपकी एज जो है वो रहेगी नियर थर्टी एट टू फोर्टी, ठीक है। यहाँ पे आपकी एक विश पूरी हो सकती है इस एज में, बहुत बड़ी कोई विश जो आप बहुत देर से चाहते थे वो वाली विश। तो ये एक इस तरह का भी काम करेगी। बाकी आपकी लाइफ लाइन परफेक्ट है। अब हम चलते हैं आपकी फेट लाइन पे। फेट लाइन आपकी मैंने पहले ही बता दिया आपको मून माउंट से शुरू हो गई है। मून माउंट से शुरू होने वाली फेट लाइन दिखाती है आपको बाहर फॉरेन का कनेक्शन। आपका मतलब कि फॉरेन का कनेक्शन मून माउंट से बहुत बढ़िया जुड़ता है और एक छोटी सी एक लाइन लाइफ लाइन की जा रही है मून की तरफ, जो कि दोबारा अगेन दिखाती है फॉरेन का कनेक्शन। तो यहाँ से भी हमने देखा था एक जो मैंने बताया था सन पे जो लाइन जा रही है वो भी फॉरेन का कनेक्शन। तो बार बार फॉरेन का कनेक्शन आपके हाथ में मुझे दिख रहा है, जो दिखा रहा है कि हाँ अगर आप बाहर जाते हो, आउट ऑफ कंट्री जाते हो, आपके लिए बहुत बढ़िया है। अभी तो आप छोटे हो, अभी आप अपनी पढ़ाई पे ध्यान दो, सा, साथ साथ में म्यूज़िक का भी करते रहो, हो सकता है आपका म्यूज़िक में ही कुछ बन जाए। लेकिन जो मुझे ज़्यादा चांसेस लग रहे हैं, जो ज़्यादा बड़े ज़्यादा जो चांसेस हैं वो आपके मुझे फॉरेन के ही लग रहे हैं। तो आपको क्या करना है, आपको मल्टीनेशनल कंपनी में नौकरी करनी है और आपकी जो शादी जब होगी तो आपकी वाइफ बहुत सपोर्टिव होगी, आपके इन लॉज बड़े सपोर्टिव मिलेंगे आपको, क्योंकि आपका मून माउंट से शुरू होने वाली फेट लाइन ये दिखा रही है। और अभी आपने बताया कि मैंने जब जब भी कोई काम करता हूँ वो पूरा नहीं हो पाता। क्यों नहीं हो पाता पूरा? क्योंकि आप ही अभी से अभी आपकी फेट लाइन जो है वो नहीं है।
वो फेट लाइन गायब है। तो आपकी फेट लाइन शुरू होगी आफ्टर ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी सिक्स। तो जब आपकी फेट लाइन 25 26 के बाद शुरू होगी तभी आप पैसे आपके हाथ में टिकेंगे और आपको कोई पता चलेगा कि हाँ मैंने अर्न किया, मैं इसको मतलब मेरे पास है इतना अमाउंट। नहीं तो जो भी आप अर्न करोगे, तभी मैंने कहा अभी सिर्फ आप अपनी पढ़ाई पे ध्यान दो, क्योंकि अभी अगर आपका फोकस कमाने पे रहेगा तो जो भी कमाई करोगे वो रहे रहने नहीं वाली आपके पास, या तो वो चोरी हो जाएगी या वो कहीं खर्च हो जाएगी, मतलब वेस्ट होता रहेगा पैसा। तो इसलिए thirty twenty five twenty six के बाद से ही आपके हाथ में पैसा टिकेगा और उसका आपको कोई समझ आएगी कि हाँ कुछ है, मैं अब जोड़ रहा हूँ कुछ। उससे पहले कुछ भी नहीं होने वाला है। और आपकी शादी के भी चांसेस उसी एज में ही बनेंगे, ठीक है ना। अभी रिलेशनशिप आपका अगर कोई नहीं है, ऐसा मैं कुछ भी प्रिडिक्ट नहीं कर सकती कि हाँ अभी हो अगले साल हो जाएगा या उससे अगले साल, वैसी कोई प्रिडिक्शन नहीं। हाँ शादी की मैं कर सकती हूँ कि इस एज में शादी होने के भी चांस रहेंगे आपके। तो ये चीज़ है। बाकी हम देख लेते हैं आपकी मैरिज लाइन को भी। तो आपके हाथ में सबसे जो बढ़िया लाइन लगी मुझे वो थी आपकी मैरिज लाइन, जो बहुत अच्छी है। आपकी मैरिज जो है, जैसे मैंने आपकी फेट लाइन से बताया, 26 साल से लेके 27-28 साल तक की एज में कभी भी हो सकती है। तो हाँ वहाँ पे पॉसिबिलिटी है। यहाँ पे एक हल्की सी मैरिज लाइन मुझे दिख रही है जो ये दिखा रही है कि इस एज में शादी होने के चांसेस हैं। और अगर नहीं होती है तो ये जो एज बनती है आपकी, ये एज काफ़ी लेट एज में जाके आपकी शादी करा देगी। मतलब जैसे 30 से 32 साल की उम्र, मतलब अगर अभी नहीं हुई शादी thirty twenty six twenty seven की एज में, तो फिर बत्तीस साल की उम्र, तीस से बत्तीस साल की उम्र आप लगा के चलो, तब आपकी शादी ज़रूर हो जाएगी। और आपके साथ ये सबसे अच्छी बात मैंने देखी कि आपका रिलेशन आपकी वाइफ के साथ बहुत बढ़िया रहेगा। आपका रिलेशन आपकी वाइफ के साथ बहुत अच्छा रहेगा, बहुत ही ज़्यादा अच्छा। आपकी शादी, आपकी जब शादी होगी तब आपको लगेगा कि हाँ ये सबसे बेस्ट डिसीजन था मेरी लाइफ का। तो ये इतनी अच्छी चीज़ होगी आपके साथ। तो ये रही आपके पाम की एनालिसिस। आई होप ये आपको अच्छी लगी हो। मैं मिलूंगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।